नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स के यूटूब एजिकोस्टन चनल में आज हम सिखने वाले हैं पेट के इंफेक्शन के दवा के बरे में कि जिसका नाम है नौर मेट्रोजिल प्लस तो उसके डिटेल स्टेडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कि बार बार आपको जो है वो लूज़ेमों प्लसson हो जाते हैं डाइरिया जिसके सिंटम्स आहिए या फिर इंटेस्टन Nossaथ Now तो इसके डिटेल 스ट करते हैं आज की लेक्चर में study करते हैं आज के lecture में और जानते हैं यह medications के बारे में कि जो पेट के infections को treat करती है तो ऐसे ही समझे कि आपको detail में सीखना है तो आप सीख सकते हैं medicine course के अंदर pharma rocks के पूपर तो यह course join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी आपको डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको description box के अंदर मिल जाती हैं अब आधे topic प्यों समझते हैं नौर मेट्रोजिल प्लस टेबलेट के बारे में तो यह ऐसे class का medication की जिसको हम antibiotic कहते हैं और उसके अंदर दो दवायों का combination है एक antibiotic के जिसका नाम है ओफ्लॉक्जासीन की जो 200 mg जितना यह tablet के अंदर प्रेजन्ट है और दूसरा जो हम medication देखे तो वो है और निडाजॉल की जो 500 mg जितना यह tablet के अंदर प्रेजन्ट है अब बात करते हैं उसके manufacturer की तो liquor pharmaceutical जो है वो उसके manufacturer है कि जिसका headquarters जो है वो मुंबई में है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके label की हम यहाँ पर study करें तो यह जो है वो film coated टाबलेट रहती है cidulage drug रही थी कि जिसके करन जब भी उसको retail में बेचा जाता है तो proper prescription के साथ ही बेचा जाता है और sunset yellow FCF करके जो color है वो उसके अंदर जो एड़ किया गया है तो नौर मेट्रोजल प्लस जो उसका brand name हो गया और उसका salt content के हम बात करें तो वो हो गए bacterial infections को treat करने के लिए यूज किया जाता है और यह फॉस्स generation fluorokinolan का हो जाता है कि जो आपके सर्रे के अंदर हो रहे है bacteria की growth को काम करता है और समझे कि पेट में infections होता है intestine में infections होता है तो उसको ठीक करने के लिए यह medication जो वो यूज की जाती है साथ यूज के साथ जो combination है में है वो है और निडाजोल है तो वो भी एक पेट के infections में यूज की जानी वाली दवाई है कि जिसको anti-protozole drug कहते है और जो एमे big infections होते हैं कि जिसके करन diarrhea के symptoms हो जाते है ट्राविलर्स डायरिया हो जाते हैं आपको patches हो जाते हैं intestine infections हो जाता है तो यह सभी conditions को यह treat करता है और साथ जो GRDS के condition है Trichomoniasis की condition है Amoebiosis की condition होते हैं सभी जो parasitic infections होते हैं कि जो पर जीवी संक्रमन के करन होते हैं कि मानलों कि उसी ने contaminated food ले लिया है ऐसा पानी पीने में आ गया है कि जो काफी दूसीत पानी था और उसके करन आपको pavement infection हो गया है तो acid conditions को treat करने के लिए ornidazol जो प्रिसक्रेब गी जाती है तो यह medication जो वह combination हो गई दोनों दवाई की तो बहुत सारे complications को यह जो ठीक कर दी है तो उसके label के उपर आप यहाँ पे लाल लेकिर देख सकते तो खास यह दियान रखना है कि prescription के साथ ही उसको जो यूज की होता है तो जैसे मैंने आपको starting में भी बताए कि यह जो है पेट के infections की दवा क के रुप में यूज के जाता है और intestine के infections को treat करता है उसके अलाव हम दूसरे हम देखे तो urinary track में समझो के infections हुआ है तो इसको ठीक करने के लिए नौर मेटरोजल प्लस क्रिस्क्राइब की जाती है intestine infection से रैस्परे ट्रैक infection गौनोरिया है जैनिटल के infections है गेस्ट इंट्रिस्टेनल ट्रैक के कोई infections हुए है उसके अलावा आप देखे तो आमेबायस की condition है जियाडियस की condition ट्राइक आमोनियस इसके एक टाइप का वजेनल इंफेक्षन है उसके अलावा जो वेक्टिरियल व conditions को ठीक करने के लिए medication जो है वो यूज की जाती है अब बात करते उसके dose के तो एडल के लिए dose के हम बात करें तो ओफ्लॉक्स का dose रहता है 200 mg जितना दिन में दो बार और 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 दाजोल का भी सेम रहता है 500 mg दिन में दो बार तो यह tablet जो है वो patient दिन में एक ले सकता है या infections को control करने के लिए दिन में एक टाबलेट भी इनफ रहता है तो डोस समझो कि पेशन समझो कि दिन में एक ही टाबलेट लेता है तो 24 hours का difference रहेगा दो टाबलेट के बीच में पर दिन में समझो कि दो टाबलेट रहे रहा है तो एटलिस्ट बारा गंटे का आपको टाइम इं को देनी चाहिए अब उसका side effects के हम बात करें तो यह लेने के बाद कुछ लोग dizziness जीसा फिल करते हैं सीर दर्द हो जाना स्टामक अपसेट हो जाना नौस्जेव ओमेटिंग हो जाना बूख कम हो जाना कुछ लोगों को डाइरिया हो जाते हैं और ज्यादा कि अगर उनको यह मेडिकेशन सूट नहीं करती और सेकंड कुछ लोगों को कॉंस्टिपेशन भी हो जाता है कि अगर हाई डोस में खा लेते हैं मैटलिक टेस जीसा कुछ लोग फिल करते हैं अपने माउथ के अंदर प्रेगनसी के अंदर बात करें तो यह मेडिकेशन स्केटेगरी सी के अंदर है तो यह खास दियान रखना है कि प्रेगनसी में आप आपको उसको avoid करनी है because animal study के दौरान जो animals के जो fetus होते हैं उनके आपर उसकी harmful असर हो सकती है but same problem जो हो सकता है humans के अंदर भी तो प्रेगनसी के दौरान यह medications को आपको use नहीं करनी है because आपको safe side पर रहना है और यह medication को जो आपको नहीं लेनी है तो जरूर से gynecologist को consult करना च होता है तो जरूर से आपके gynecologist को consult करना चाहिए और वो जो आपको suggest करते है उसी के according to pregnancy में medication लेनी चाहिए अब बारत करते हैं यह medications के warnings या फिर contraindications के तो अगर यह medication लेने के बाद किसी को चक कर आने लगते है या फिर कोई बेहोस हो जाता है तो ऐसे condition में यह medication को use नहीं कर करने चाहिए breathing करने में difficulty होती है swallow करने में लेकर नीगलने में दिक्कत आती है या फिर सूजन आ जाती है पूरी body के अंदर या फिर अचानक से chest pain होने लगता है तो ऐसे condition में आगी यह medication use नहीं करने चाहिए और तुरन आपके doctor या फिर pharmacist को inform करके दूसरा safe alternative medication लेना चाहिए Contraindications के हम बात करते हैं किसी को diarrhea हुआ है बट diarrhea होने का reason है Clostridium Difficile Bacteria तो ऐसे condition में यह medication use ना करें diabetes patient है और जिनका sugar जो है वो लो रहता है तो वो लोग यह medication को use ना करें तिसरी condition कि आपके blood के इंदर potassium के मात्रा कम है या फिर आपको thresholds रहते हैं Caesar के मिले कि आपको मिर्गी के द्वारे बढ़ते हैं epilepsy related किसी को problem है किसी को lungs kidney या फिर heart related problem है या फिर वो transplant किया हुए है तो ऐसे condition में भी यह medication को use नहीं की जाती है फिर peripheral neuropathy का कोई patient है liver disease का कोई patient है फ metronidazole के आपको allergy है तो आपको auridazole से भी allergy हो सकती है सिप्रोफ्लॉक्जसन से allergy होती है तो आपको ओफ्लॉक्जसन या फिर नौर्फ्लॉक्जसन से भी हो सकती है तो ऐसे condition में आपको समझो कि allergy है यह सब medications की तो उसको नहीं लेना चाहिए फिर central nervous system related disease वाले कोई patient है epilepsy के जो patient की जिनको मिर्गी के दौरे पढ़ते हैं multiple sclerosis के patient है या फिर liver disease के patients को यह medication जो वो नहीं दी जाते हैं तो ऐसे ही आप सीख सकते हैं detail में किसी भी दवा के बारे में medicine course के अंदर pharma रोक्स के अब उपर तो यह course join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी आपको download कर स झाल